जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, नवरात्रि का व्रत माँ दुर्गा के भक्तों के लिए बेहद ही खास माना जाता है। इस दौरान भक्तजन अपनी अपनी मुरादें पूरी करने के लिए पूरे नौ दिनों का उपवास रखते हैं। कुछ लोग नवरात्रि का व्रत निर्जला रखते हैं तो वहीं कुछ लोग फलाहारी व्रत रखते हैं। दोस्तों, आदि शक्ति की उपासना और साधना के पूरे नौ दिनों में माँ दुर्गा के अलग-अलग रूपों की पूजा की जाती है। नवरात्रि में जितना तप का महत्व है उतना ही उपवास का। माँ दुर्गा के भक्ति में डूबे श्रद्धालुओं को इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि नवरात्रि के पावन पर्व में उन्हें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। यदि आप भी माँ दुर्गा के पूरे नौ दिनों का व्रत रख रहे हैं तो आपका ये जानना बेहद ज़रूरी है कि नवरात्रि के इन नौ दिनों में आपका खान-पान कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको व्रत में कौन सा अनाज और कौन से आटे का सेवन करना है। तो दोस्तों, आपको व्रत में साबूदाना, साबूदाना का आटा, कुट्टू का आटा, राजगिरा का आटा, सिंघाड़े का आटा व समा के चावल खाने चाहिए। और बात करें फलों की, तो फल में आप केला, अंगूर, संतरा, पपीता, खरबूजा, हर तरह के फल व्रत में खा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा खट्टे फलों का सेवन व्रत में नहीं करना चाहिए। और बात करें सब्जियों की, तो सब्जी में आप नवरात्रि व्रत में लौकी, कद्दू, आलू, अरबी, शकरकंद, गाजर, कच्चा केला, खीरा और टमाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और डेयरी प्रोडक्ट्स में आप दूध, दही, पनीर या घर पे बना हुआ मक्खन, घी आदि का सेवन कर सकते हैं। और ड्राई फ्रूट्स में आप काजू, बादाम, पिस्ता, मूंगफली, खरबूजे के बीज, किशमिश और अखरोट का सेवन कर सकते हैं। और खाने में मसाले के तौर पर आप जीरा और जीरे का पाउडर, काली मिर्च और काली मिर्च का पाउडर, हरी इलायची, लौंग, दालचीनी, सूखे अनार के बीज, इमली और जायफल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और गार्निशिंग के लिए आप हरी मिर्च, हरी धनिया, अदरक आदि का इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुकिंग ऑयल में आप मूंगफली व बादाम के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं या आप देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन नवरात्र के इन नौ दिनों में गलती से भी आपको प्याज लहसुन से बना खाना नहीं खाना है और ना ही इसमें अनाज का सेवन करना है। आपको गेहूं का आटा, मैदा, चावल, सूजी, बेसन आदि का इस्तेमाल भूल कर भी नहीं करना है और ना ही सफ़ेद नमक का इस्तेमाल करना है।
इसके अलावा नवरात्रि व्रत में हल्दी, हींग, सरसों का तेल, मेथी दाना, गर्म मसाला और धनिया पाउडर का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए और रिफाइंड तेल या सोयाबीन ऑयल का भी इस्तेमाल ना करें, अन्यथा आपका व्रत खंडित हो सकता है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।